SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं अनुजा। उत्तर प्रदेश में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन सकती है तो समाजवादी पार्टी से उसे अच्छी टक्कर मिल सकती है। वहीं एक सर्वे के दौरान ताजा सर्वे के मुताबिक मायावती की अगुवाई वाली बहुजन समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन में सुधार होता नहीं दिख रहा है, तो प्रियंका गांधी की कड़ी मेहनत के बावजूद कांग्रेस सिंगल डिजिट में सिमट सकती है। जी हां, बता दें प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में लगातार दौरे कर रही हैं। प्रियंका गांधी लगातार चुनावी तैयारियां कर रही हैं। सी वोटर्स को लेकर जब सर्वे किया गया उस वक्त प्रियंका गांधी का नाम जोरों शोरों से जरूर लिया गया है, लेकिन प्रियंका गांधी को लेकर अभी तक चीजें स्पष्ट नहीं हो सकी है। congress party सिंगल डिजिट पर ही अभी तक अटकी हुई नजर आ रही है। इस बीच ये भी बता दूं कि प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश में कई बड़े ऐलान किए हैं। महिलाओं के लिए एक अलग घोषणा पत्र तैयार की गई है जिसमें महिला सुरक्षा की बात की गई है, महिला सशक्तिकरण की बात की कही गई है, महिलाओं को पार्टी में 40% उम्मीदवारी की बात कही गई है। प्रियंका गांधी इससे पहले भी आ, किसानों की कर्ज माफी पर बात कर चुकी हैं, उसके बाद बेरोजगारी पर बात कर चुकी हैं। बता दें कि छात्राओं को लेकर प्रियंका गांधी ने कई बड़े ऐलान किए हैं। बारहवीं पास छात्राओं के के लिए प्रियंका ने स्मार्टफोन दिलाने की बात कही है, तो वहीं ग्रेजुएट छात्राओं के लिए प्रियंका ने इलेक्ट्रिक स्कूटी दिलाने की बात कही है। ये सारी चीजें congress party अभी करती हुई नजर आ रही है। हालांकि जब सर्वे होता है तो प्रियंका गांधी की बातें जरूर होती हैं, चर्चाएं जरूर होती हैं, लेकिन अभी तक ये तय नहीं हो सका है कि आखिर उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी और congress party कितने सीटों पर जीत हासिल करेंगी। इस बीच ये भी बता दूं कि उत्तर प्रदेश में कई स्टार प्रचारक देखे गए हैं अन्य दलों के जो चुनावी सभा को संबोधित करते हैं, लेकिन प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में अकेले ही अकेले ही दमखम के साथ चुनावी सभाएं करती हैं, चुनावी रैली करती हैं, कई जिलों में जाती हैं, जिलों का दौरा करती हैं और स्टेज से हुंकार भरती हुई नजर आती हैं और यहीं पर कई बड़े घोषणाएं भी करती हुई नजर आती हैं। इस बीच आ, congress party के तरफ से उम्मीदवारों की लिस्ट घोषित करने का भी आ, की बात जो है अब सामने आई है। इसी महीने उम्मीदवारों की लिस्ट भी congress party की तरफ से घोषित कर दी जाएगी, जिसमें महिलाओं को 40% congress party में उम्मीदवारी दिलाने की बात कही जा रही है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखे। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।